तो बच्चों हम लोग अप्रेजल पढ़ रहे थे। In appraisal we have studied all the achievements. Today we'll be studying the failures. आपने पेज को सेंटर फोल्ड करके दो कॉलम बनाए थे। आंसर लेफ्ट कॉलम में आप अचीवमेंट्स लिख चुके थे, राइट कॉलम में we'll be putting the failures. So failures वाले कॉलम में सबसे पहला पॉइंट, पहले आप पॉइंट्स लिख लीजिए तो सो कॉल्ड फिर मैं आपको एक एक करके टेक्स्ट से एक्सप्लेन भी कर दूँगा। चलिए बच्चों आ, आ गए ये points. These eight points are well visible to all, I suppose. चलिए, do put them in your copy children, then I explain all one by one. मैं रीड कर देता हूँ। The first is inadequate growth rate. Second, poverty को सोचा था इरेडिकेट करेंगे बट कर नहीं पाए, क्योंकि हमारे यहाँ पॉवर्टी जो है वो एक मिथ है और लोगों का भीख मांगना एक प्रोफेशन है। अनएम्प्लॉयमेंट रिमूव India में कभी होगा ही नहीं, क्योंकि लोगों को फोकट की पैसे लेकर जीने की आदत है। इनइक्वालिटीज, मेहनती इंसान रईस होगा और कामचोर इंसान गरीब। रिसोर्सेज का inefficient use, infrastructure growth was very slow, क्योंकि हमारी कंट्री में डिमांड इतनी ज्यादा है पॉपुलेशन की वजह से, इसलिए prices always keep rising up, inflation होता है। और सर ये डेफिसिट फाइनेंसिंग क्या होता है? डेफिसिट फाइनेंसिंग तब होता है जब गवर्नमेंट की एक्सपेक्टेड इनकम कम हो और एक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर ज्यादा हो। जब इनकम हमारी कम होती है और खर्चा बहुत ज्यादा होता है तो इसी को हम बोलते हैं what is called as budgetary deficit. क्या बोलते हैं? बजटरी डेफिसिट। और इस बजटरी डेफिसिट को पूरा करने के लिए दो कॉन्सेप्ट्स होते हैं children, Indian context, western context. Western context में new so called currency print की जाती है, बट इंडियन कॉन्टेक्स्ट में हम ये मानते हैं कि बोरो करके काम चला लें, क्योंकि अगर करेंसी ज्यादा प्रिंट हो गई तो देश में पैसे की अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा होगी। एक वीडियो आपको भेजा था मैंने जिसमें आरबीआई के मनी कुमार अंकल थे, अगर आपको याद हो तो। तो अगर मनी सप्लाई ज्यादा हो जाएगी तो व्हाट विल हैपन, जिसको पैसे की जरूरत नहीं भी होगी उसको भी पैसा मिल जाएगा। अनाप शनाप खर्च करेंगे जाके, सस्ती चीजों को भी बगैर नेगोशिएट किए, क्योंकि पैसे की तो कमी है ही नहीं हमारे पास, जान पूछ के हम ज्यादा दाम भी उसके लिए पे कर देंगे और शॉपकीपर भी उसे महँगे में बेचेगा। मरेगा कौन? गरीब आदमी जिसके पास पैसा नहीं है। मनी कुमार वाली स्टोरी मैंने शेयर की थी आप लोग के साथ,
सर वो काम बढ़ जाएगा।
मैंने मनी कुमार वाली स्टोरी शेयर की थी कि आरबीआई क्या करता है। अच्छा चलिए, मेरे को कोई जना टेक्स्ट कर देगा आज व्हाट्सएप पे तो मैं वो वीडियो शेयर करूँगा, उसको देखिएगा। उसमें मैंने ये एक्सप्लेन किया है कि भाई मनी सप्लाई जब ज्यादा हो जाता है कंट्री में तो क्या प्रॉब्लम आती है। कॉपी क्विकली चलो।
चलिए बच्चों, let me start with the explanation. Inadequate growth rate, भाई ग्रोथ रेट इनएडिक्वेट क्यों था? सिंपली इट सेज कि भाई जो फोर्थ प्लान था हमारा, वहाँ तक ग्रोथ रेट बहुत कम था। फिफ्थ प्लान में ये पाँच परसेंट तक पहुँचा। अब ग्रोथ रेट का मतलब क्या होता है? स्टैटिस्टिक्स में चिल्ड्रन सबने मीन का कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है, तो हम ये अज्यूम करते हैं कि पूरे इंडियंस की जो इनकम है वो इस साल के मुकाबले अगले साल पाँच परसेंट बढ़ जाएगी। कुछ लोगों के जिनकी इनकम पच्चीस परसेंट बढ़ेगी और कुछ होंगे जिनकी हो सकता है बीस परसेंट कम भी हो जाए, तो average increase is five percent. So if I say कि India का ग्रोथ रेट सेवन परसेंट प्रेडिक्टेड है, तो इट डजंट मीन कि आपके पापा के बिजनेस में प्रॉफिट सात ही परसेंट बढ़ेगा, वो उससे भी ज्यादा बढ़ सकता है, कम भी हो सकता है।
Sir, average
तो ये एवरेज की बात की जाती है। Understood? Then children, ninth five year plan was totally disappointing. मेरे को कोई नाइन्थ फाइव ईयर प्लान की डेट बता सकता है? देखा होगा आपने, नाइन्थ फाइव ईयर प्लान की डेट क्या थी? एक पेज पे था ना हमारे पास डेटा।
sir nine five year period 1997 to 2002.
हाँ, 1997 से लेकर 2002। तो अल्टीमेटली यहाँ पे क्या ऐसा हुआ होगा जिससे ग्रोथ रेट कम हो गई?
तो कारगिल
बेसिकली वो कारगिल वॉर 99 में हुई थी, 99 में हुई थी ना कारगिल वॉर की वजह से। प्लस दूसरी कंट्रीज जहाँ से हम ऑयल वगैरह इंपोर्ट करते थे वहाँ पे भी काफी डिस्टर्बेंसेस थे, तो हमारे जो इंपोर्ट्स थे वो बहुत महँगे हो गए। हर चीज जो हम फॉरेन कंट्री से खरीदते थे it was very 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 expensive. और इसी 97 से 2002 में हमारी कंट्री में सो कॉल्ड घोटाले वोटाले भी थोड़े ज्यादा हुए थे, तो resources were not put to use efficiently.
Sir Atal Bihari Vajpayee इनके लिए जिम्मेदार नहीं।
वो क्यों जिम्मेदार होंगे भाई? टेंथ, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ प्लान में children growth rate was the best around seven to seven point five percent. Fundamental logic is clear. Failure to eradicate poverty. अब यहाँ पे जो गरीब लोग हैं एक्चुअली उनकी मेंटल कंडीशन गरीब है। आप धारावी की बात करें, एशिया का सबसे बड़ा स्लम है, but there people have air conditioners in their houses, they have dish TV connection, many of them are having iPhone and fold phones. क्या आप उन्हें गरीब बोलेंगे? नो। मेरे यहाँ मेड आती है, उसका मोबाइल फोन मेरे मोबाइल फोन से महँगा था जब तक मैंने आईफोन नहीं खरीदा था, और मेरे को ताना मारती थी क्या भैया जी पाँच साल से एक ही फोन चला रहे हैं। खोपड़े में बात गई। तो can you call them as poor people? No. तो India में पॉवर्टी है ही नहीं बच्चों, सिर्फ पॉवर्टी दिखाने को है। गाँव में आपको लगता है लोग बहुत गरीब हैं, जितना बड़ा सो कॉल्ड आपका पूरा घर होता है उससे बड़ा उनका वेरांडा और किचन होता है वहाँ पे। तो सिर्फ कहने को गरीब हैं क्योंकि गवर्नमेंट उनको फंड देती रहे, else they are not at all poor.
अब लिखा है लिविंग अंडर मिजरेबल कंडीशन तो इट इज देयर हैबिट भाई सुअर जो है वो नाली के पानी में ही रहेगा, वो एसी रूम के अंदर नहीं रहेगा। तो इनकी आदत हो चुकी है ऐसी जगह पे रहने की। इसीलिए सीबीएसई ने पॉवर्टी जैसा चैप्टर ही सिलेबस से क्लास ट्वेल्थ के तीन साल से हटा दिया है।
तो नेक्स्ट एग्ज़ाम में आ रहा हूँ।
अच्छा आ रहा है, चलिए। तो उसमें आपने एब्सोल्यूट और रिलेटिव पॉवर्टी पढ़ा होगा। तो रिलेटिव पॉवर्टी में मान के चलता हूँ कि एग्जिस्ट करती है। एब्सोल्यूट पॉवर्टी तो वो होती है where a person is unable to meet the basic necessities of life रोटी, कपड़ा, मकान। फ़ूड क्लोथिंग शेल्टर अगर आप अटेन नहीं कर पा रहे तो you are absolute poor but आपके पास पैसे ठीक ठाक हैं बट एवरेज जितनी इनकम होनी चाहिए उससे कम है तो रिलेटिव पुअर होगा।
सर तो ऐसे तो हम लोग भी पुअर हैं अगर अडानी से हमारा कंपेयर
तो अडानी की इनकम एवरेज इनकम नहीं है ना इंडिया की। समझ में आ गया। सो, 2011-12 के हिसाब से 269 million people in India were below the poverty line हाँ कुछ जगह ऐसी है महाराष्ट्र में तो नहीं बात करेंगे भाई बहुत डेवलप्ड स्टेट है वो भी। एमपी और बिहार में कुछ ऐसे गाँव वगैरह इंटीरियर्स में हैं जहाँ पे लोगों के पास सही में खाने के लिए भी पैसे नहीं है। So people have poor diets poor health and very low standard of living but at all India level ऐसा नहीं है चिल्ड्रन कुछ जगह पे मैं मान सकता हूँ दो से चार परसेंट पाँच परसेंट तक। बाकी सेल्फ हाँ आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में है भी बट अगेन गवर्नमेंट के इतने प्रोग्राम्स हैं, लोग उससे बाहर निकलना भी नहीं चाहते हैं।
तो आंध्र प्रदेश तेलंगाना।
Problem is this basically the third is children failure to remove unemployment अब अनएम्प्लॉयमेंट क्यों नहीं रिमूव हो पा रहा? जब गवर्नमेंट आपको हर महीने दो हज़ार रुपए फ्री का दे रही है, राशन फ्री में दे रही है तो क्या आप काम करना चाहेंगे? एब्सोल्युटली नॉट दूसरा सबसे प्रॉब्लम हमारा education system it is not skill based I repeat it is not skill based हमारे यहाँ का बच्चा पढ़ तो लेता है, रटा, रटाया नॉलेज ज्ञान उसके पास है बट उसके पास कोई स्किल नहीं है जिसको वो अपग्रेड करके कुछ कर पाए एज सच वो ग्रेजुएट तो है बट उसको ठीक से एप्लीकेशन लिखनी भी नहीं आती। कितने बच्चे एप्लीकेशन लिखते हैं स्कूल में टू द प्रिंसिपल पता ही नहीं कि प्रिंसिपल की स्पेलिंग में पी ए एल होगा या पी एल ई होगा। गॉट इट अब यहाँ पे प्रॉब्लम किसमें है? यहाँ प्रॉब्लम एफ़ एल एन में है। किसमें है? एफ़ एल एन ये क्या होता है sir? Foundational literacy and numeracy eighth और नाइन्थ क्लास में बच्चा आ गया बट ठीक से रीडिंग भी नहीं कर पा रहा। You must have seen people in your schools गलती किसकी है वहाँ पे? एजुकेशन सिस्टम की गलती है पेरेंट की गलती है, बच्चे की गलती है, बहुतों की गलती है। क्योंकि जब वो गड़बड़ था, उसको सही करने के लिए कोई एफर्ट किया ही नहीं गया, सिर्फ़ एक एफर्ट किया गया, किक करके अगली क्लास में पास करते जाओ। अगली क्लास में पास करते जाओ। क्यों पास करते जाओ? R T E right to education act every child has the right to free गरीबों के लिए and compulsory education up to the age of fourteen years तो पता लगा छठी में बच्चा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा, टीचर ने फेल कर दिया, कोर्ट पहुँच गए उसके पिताजी। और कोर्ट में आरटी के तहत मुकदमा कर दिया स्कूल के ऊपर। अब स्कूल को बोला गया कि भाई आपको एफर्ट लेना चाहिए था, इसकी दूसरी स्किल्स देखनी चाहिए थी कि भाई बच्चा अगर मैथ्स में बहुत अच्छा नहीं कर पा रहा तो एक थोड़ा इजी पेपर बनाए ताकि वो अच्छा करके पास हो जाए। बट इजी पेपर कर करके अभी तो पास हो जाएगा, बट जब वो IT के लिए प्रिपेयर करेगा, जेई के लिए प्रिपेयर, नीट के लिए करेगा, सीए के लिए करेगा और नहीं कर पाएगा, तो आत्महत्या कर लेगा। सीबीएसई में मैथ्स के दो पेपर होते हैं, एक बेसिक और एक स्टैंडर्ड। बेसिक पेपर इतना दलिद्दर पेपर होता है, इतना दलिद्दर पेपर होता है, आप फॉर्मूला रट लीजिए आपके नब्बे परसेंट मार्क्स आ जाएँगे। स्टैंडर्ड का जो पेपर होता है वो थोड़ा सा ठीक ठाक लेवल का होता है। समझ में आ गया? जिन बच्चों ने बेसिक मैथ्स ली थी वो इलेवेंथ क्लास में पीसीएम लेके नहीं पढ़ सकते, पीसीबी के साथ अप्लाइड मैथ्स या कॉमर्स के साथ ह्यूमैनिटीज के साथ अप्लाइड मैथ्स लेके पढ़ सकते हैं। उसके बाद हमारा एनईपी आ गया आज की तारीख में, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020, जो बोलता है कि भाई बच्चा एक लैंग्वेज और बाकी चार जो सब्जेक्ट चाहे वो पढ़ लें। बच्चा कह रहे हैं मेरे को इंग्लिश पढ़ना है, I have interest in physics, I have interest in mathematics, I have interest in history, I have interest in geography, और क्योंकि मेरे पापा का बिजनेस है तो मैं अकाउंटेंसी भी पढ़ना चाहता हूं। वो ये छह सब्जेक्ट लेके पढ़ना चाहता है। अब India का कौन सा स्कूल इस छह सब्जेक्ट के हिसाब से टाइम टेबल बना के उसे क्लिक क्लास में बैठाएगा? या तो नालंदा यूनिवर्सिटी वाला सिस्टम हो जाए, भाई लेक्चर चल रहा है, टाइम टेबल बनाए दिन भर का, सुबह नौ से पांच का, इस समय ये लेक्चर चलेगा, इस समय ये लेक्चर चलेगा, अपने टाइम टेबल के हिसाब से आओ, क्लास करो और जाओ, जैसे यूनिवर्सिटी में होता है। भाई मेरा सब्जेक्ट इंग्लिश है बट मेरा सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स नहीं है, तो बीए डिपार्टमेंट में इंग्लिश की क्लास सुबह नौ से साढ़े दस थी, I did that. अब साढ़े दस के बाद से डेढ़ घंटा इकोनॉमिक्स की क्लास चलेगी, मेरा सब्जेक्ट नहीं है, मेरा ज्योग्राफी है, मैं घर चला जाऊंगा, डेढ़ घंटे बाद फिर चलाऊंगा। तो आने वाले पांच साल बाद India का स्कूल सिस्टम ऐसा जब तक नहीं होगा तब तक हमारे देश के बच्चे तरक्की कर ही नहीं पाएंगे। बच्चा कह रहा है मेरे को क्रिकेट खेलना है, पिताजी कह रहे हैं नहीं तू पीसीएम लेकर इंजीनियरिंग कर, विराट कोहली के पापा भी यही बोलते हैं। लॉजिक अंडरस्टूड और नॉट? बच्चा कह रहा है मेरे को पेंटिंग पढ़ना है, नहीं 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 नहीं, नहीं तू पीसीबी लेके खून पोतना। तो प्रॉब्लम इज दिस कि जो हमारा स्किल सेट है वो हमारे इंटरेस्ट से मैच तो करता है, बट जो हमको नॉलेज दी जाती है उससे मैच नहीं करता। तो भाई जिसको मान लीजिए लॉयर बनना है, क्या करेगा अकाउंटेंसी पढ़ के वो? शेक्सपियरियन इंग्लिश पढ़ के वो क्या करेगा? समझ में आ गया? नाइन्टी परसेंट जो हमारे लॉ कॉलेजेस में बच्चे पढ़ते हैं, टॉप लॉ कॉलेजेस जिसे आप एनएलएस बोलते हैं, national law school, got it clear, NLSIU Bengaluru सबसे so called top ranking college है। नाइन्टी परसेंट बच्चा वहां जो जाता है पढ़ने वो पीसीएम का स्टूडेंट होता है। What the hell he did in class eleventh and twelfth? उसने सिर्फ मैथ्स और फिजिक्स पढ़ के अपना इंटेलेक्ट तेज किया, बट उसके सब्जेक्ट वैसे उसको काम में नहीं आएंगे।
तो लीगल स्टडीज है,
उसको legal studies, English, psychology, Mathematics, political science, history, public administration, ऐसे सब्जेक्ट पढ़ने चाहिए।
political science.
मैथ्स जरूरी है भाई, एंट्रेंस में काम आएगी तो चलो मैथ्स पढ़ लो। क्या उसे पीसीएम या कॉमर्स पढ़ने का कोई फायदा है? नो। प्लस एंट्रेंस में जो पूछा जाता है, India का कोई एंट्रेंस आप ले लीजिए, आप ट्वेल्थ क्लास के बाद का कोई एंट्रेंस ले लीजिए, सब्जेक्ट बेस्ड एंट्रेंस होता ही नहीं है until unless it is BSc, BA और बीकॉम।
Sir, 10
आपको फाइव ईयर लॉ भी करना है, एंट्रेंस में इलेवन ट्वेल्थ का कुछ नहीं आता है। आपको एमबीए का एंट्रेंस देना है, कैट का एग्जाम, ग्रेजुएशन का कुछ नहीं पूछा जाता है। तो बोगस सिस्टम ऑफ एजुकेशन है। That is the reason why we are unable to give employment to everybody. तोते की तरह रट के IT JEE का एग्जाम तो पास कर लेंगे, बट क्रिएटिविटी जीरो है उनके अंदर, जीरो। तभी India में माइक्रोसॉफ्ट जैसा कुछ आज तक बना ही नहीं। अमेज़न का एक मैंने वीडियो स्टेटस पे लगाया, देखिएगा, पूरा मार्केटिंग सेट है अमेज़न का, कैसे अमेज़न काम करता है। और जो अमेज़न के कंट्री हेड है वो इलाहाबाद को बिलोंग करते हैं। What it, yes it's true, Allahabad और नालंदा को बिलोंग करते हैं। उन्होंने स्टीफेंस कॉलेज से पढ़ाई की, फिर आईएम से अपना ग्रेजुएशन किया, एमबीए। तो भाई हेड करते हैं वो क्योंकि मेहनती हैं, बट क्रिएटिविटी के लिए और रिसोर्सेस चाहिए, ढेर सारे लोग चाहिए, ग्रुप चाहिए, जो अवेलेबल नहीं है। तो अनएम्प्लॉयमेंट India में इसीलिए एग्जिस्ट करता है क्योंकि हमने कभी भी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को India में फोकस किया ही नहीं। पॉलिसी थी गवर्नमेंट की कि कई गरीब को जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करना चाहता है अपने घर में कोई काम करे, बट जब वो ज्यादा पैसा कमाने लग जाता है, सरकार का taxation system, commercial taxes and all that इतने ज्यादा होते हैं, जीएसटी वगैरह, कि बेचारा उसी पंगे में पड़ा रहता है और तरक्की कर ही नहीं पाता।
नहीं कर पा
So growth rate of employment generation was much lower than labour force. तो लेबर फोर्स तो दनादन बढ़े जा रहा है, बट इनके पास जॉब्स है ही नहीं। तो आप लोग कॉमर्स स्टूडेंट हैं, कोई क्रिएटिविटी आप लॉन्च करिए, कोई नया प्रोडक्ट टाइप आप लॉन्च करिए और स्कूल लेवल पे अलग-अलग क्लासेस में जाके बेचिए। सर कैसा प्रोडक्ट हम बेच सकते हैं? वो आपने एक बॉल देखी होगी, जब ब्लड डोनेट करते हैं तो उसको प्रेस करते हैं, डिप्रेशन जो होता है ना वो रिलीज होता है उससे। तो भाई इसको आप बना भी सकते हैं, फोम बॉल होती है ना, वो कैसे बना सकते हैं?
स्माइली वाली।
स्माइली वाली गुब्बारा होता है, गुब्बारा, गुब्बारे के अंदर आप सो कॉल्ड वाटर भर सकते हैं। What it layer, आप गुब्बारे के अंदर वो डाल सकते हैं, क्या बोलते हैं उसको,
और भी
फोम भी डाल सकते हैं, हाँ वो भी डाल सकते हैं, और उसको रैप कर सकते हैं। पांच रुपए में बेचिए, दो रुपए में बेचिए। एक स्कूल में अगर दो हजार बच्चे हैं, सबको आपने पांच पांच रुपए में बॉल बेच दी, थोड़े दिन बाद फटेगा ना, पांच पांच रुपए में एक तो बिकी जाएगी, दस हजार रुपए का रेवेन्यू जनरेट होगा कि नहीं होगा?
तब फट जाए।
समझ में आ गया। आपको बहुत अच्छा वीविंग आता है, आप इससे कुछ काम कर सकते हैं, स्टार्टअप लॉन्च कर सकते हैं, बट इन सब चीजों को हमारे सिस्टम ऑफ एजुकेशन में प्रमोट किया ही नहीं जाता।
नहीं।
समझ में आया?
तो फालतू चीजें लगती हैं।
सर कल
सर कहते हैं पढ़ लो वरना गले बैठना पड़ेगा।
फालतू चीजें लग
सर कल सेल करने निकलेंगे तो फिर घर पे फोन कर देंगे कि ये आपका बच्चा पढ़ाएंगे ये सब
हाँ, और ये जो बकवास पॉइंट्स लिखे हुए हैं, फेलियर टू रिमूव, इसको पढ़ के आप क्या कर लेंगे बता दीजिए ना मेरे को। आपको कोई राइटर तो बनना नहीं है। वो प्रॉब्लम यही है। अब देखिए फाइव ईयर प्लान India में कब से खत्म हो गए? 2012 में आखिरी बना था, 17 तक चलना था, नहीं चल पाया। 2014 में बीजेपी की गवर्नमेंट ने खत्म कर दिया, या 17 में जब भी वो आए, तो ये पांच छह साल पुरानी चीज हो चुकी है, बट स्टिल हमारे सिस्टम में इसको पढ़ाया जा रहा है। हम अपडेट पढ़ाते ही नहीं है problem is this with us
मैं सर मेरी मैम टोटली डिनाई कर रही थी कि सत्रह तक था प्लानिंग कमीशन। मैं कहा मैम फोर्टीन में तो नीति आयोग आ गया था तो प्लानिंग कमीशन क्या कर रहा
बीच में 2012 में जब प्लान बनाया गया, खत्म, ये मनमोहन सिंह जी के टाइम पे ही था। आखिरी प्लान सिर्फ़ इसलिए बनाया गया बिकॉज़ 2012 में ड्यू था ट्वेल्थ प्लान तो उसके बाद यही सोचा गया कि इसको खत्म कर दिया जाएगा। ये कोई बीजेपी ने नहीं बनाया। ये मनमोहन सिंह की लास्ट गवर्नमेंट जो थी उसी में बनना स्टार्ट हो गया था। नीति आयोग की बहुत ज़रूरत थी बेसिकली इसलिए। ओके लार्ज इनइक्वालिटीज अब लार्ज इनइक्वालिटीज क्यों है? क्योंकि भाई कुछ लोग हैं काफ़ी रिच हैं। क्यों रिच हैं? Many times they dodge taxes from the government या government so called rich community को आप बोल सकते हैं, ज़्यादा सपोर्ट करती है। इसलिए पुअर पर्सन के पास अगर कोई आइडिया होता भी है, जब उसका आइडिया बहुत स्ट्रांग होता है, बहुत स्ट्रेंथन करने लगता है, बहुत रेवेन्यू जनरेट करता है तो ये रईस आदमी को चुभता है। और रईस आदमी सरकार से बोलता है, भाई कुछ करो नहीं तो मेरा बिज़नेस कल को खा जाएगा। It's just like that कि मान लीजिए आपकी सिटी में कोई बहुत बड़ी X Y Z furniture shop है और X Y Z furniture shop बहुत महँगा फर्नीचर बेचती है और काफ़ी लोग इस फर्नीचर को खरीदते भी हैं। बट कुछ लोग अपने घर के कोर्टयार्ड में फर्नीचर कारपेंट्री का काम कर रहे हैं। जो चेयर इस एक्स वाई जेड शॉप में पाँच हज़ार की मिलेगी, लोकल कारपेंटर वो चेयर आपको दो हज़ार में दे देगा। तो अल्टीमेटली प्रॉफिट किसका किल हो रहा है?
सर लोकल
एक्स वाई जेड का। जब ये पर्सन बहुत ज़्यादा सो कॉल्ड इंपॉर्टेंस गेन कर लेगा एक्स वाई जेड गवर्नमेंट को कंप्लेन करेगा, इसके खिलाफ कदम उठाओ। या जब ये बिजनेसमैन बहुत बड़ा हो जाएगा, गरीब वाला, इसको कहेंगे जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराओ। और टैक्सेस वगैरह देने के बाद फिर उसका इकोनॉमिक प्रोफ़ाइल कभी भी बढ़ेगा ही नहीं। समझ में आया? Corporate children there are certain conditions of income tax जिसमें वो मात्र 22 प्रतिशत अपने प्रॉफिट का टैक्स देते हैं। कितना? 22 प्रतिशत। इंडिविजुअल इंसान 10 लाख रुपए से ऊपर कमाने वाला कितना टैक्स देता है?
तीन पर।
30 परसेंट। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपका ऑफ़िस से घर और घर से ऑफ़िस आने जाने का जो कन्वेंस का खर्चा है, वो एज अ बिज़नेस एक्सपेंस मान के आपके प्रॉफिट को कम करता है। बट अगर कोई सैलरीड पर्सन है, जॉब में है, उसका ऑफ़िस जाने का कोई भी खर्चा उसकी सैलरी से माइनस नहीं होता।
तो कोई एसेट भी लाइक वो भी वो सबका भी टैक्स बच जाता
हाँ उस सब का डेप्रिसिएशन भी अलाउड नहीं है। 4.7 percent individual people in India are registered for income tax filing जिसमें से बच्चों लगभग 3.7 परसेंट सैलरीड इंडिविजुअल्स हैं। तो सैलरीड इंडिविजुअल्स ही भारत सरकार को टैक्स सबसे ज़्यादा देते हैं। कोई बिजनेसमैन इंडिया में अगर 10 लाख रुपए कमाता है, उसके पास पूरा जुगाड़ होता है to pay how much tax? Zero. पूरा जुगाड़ है। सर कैसे? भाई 10 लाख आपने कमाया, इसमें से सो कॉल्ड दो लाख रुपए तो आपके एटीसी वगैरह के टैक्स डिडक्शंस मिल जाएँगे। कितना बचा? आठ लाख रुपए।
आठ लाख रुपए में आप पच्चीस हज़ार रुपए महीने पे अपनी वाइफ को बिज़नेस का मैनेजर डिक्लेयर कर दीजिए और उसको सैलरी बांटिए तो वो भी बिज़नेस का एक्सपेंस बन जाएगा। तीन लाख रुपए वो कम हो गया। कितनी बची बिजनेसमैन की इनकम? पाँच लाख पे टैक्स कितना है देश में? ज़ीरो। उसने अपनी वाइफ को जो सैलरी दी, तीन लाख रुपए साल, वो भी पाँच लाख से कम है, टैक्स कितना है? ज़ीरो। पूरी दस लाख की इनकम पे ज़ीरो टैक्स। दस लाख की इनकम पे?
तीन लाख से टैक्स छह लाख से ऊपर की हो गया।
नहीं, पाँच लाख से ऊपर की इनकम पे टैक्स है, बट यहाँ तो पाँच लाख पे रेस्ट्रिक्ट हो गई ना तो एट्टी सेवन ए का डिडक्शन मिलता है।
तो छह लाख हो गई।
नहीं नहीं नहीं, पाँच ही लाख है, छह लाख नहीं है। What it clear अब सैलरीड पर्सन है कोई जो नौकरी पेशे वाला और तनख्वाह कमा रहा है, वो बेचारा ये सारा कुछ करने के बाद भी गवर्नमेंट को सत्तर अस्सी हज़ार टैक्स देता है। सोचिए कितनी इनइक्वालिटी है। इसीलिए businessman is always very rich
sir असल में सैलरी में से पैसा कट कर आता है ना।
हाँ। नहीं, कट के तो आता है क्योंकि हमको टैक्स देना नहीं भी हम कटवाएँगे तो हम बाद में टैक्स देंगे। What I am saying कि इनइक्वालिटीज होती क्यों है बेसिकली तो कुछ कम्युनिटीज लॉ में इतने लूपहोल्स इस्तेमाल करती हैं कि गवर्नमेंट उनको चाह के भी पकड़ नहीं सकती।
सर सीए में यही सिखाते हैं ना लूपहोल का यूज़
नहीं सीए में सिखाते नहीं है, वो इंसान सीख जाता है।
लॉस
जैसे आपने होमवर्क नहीं कंप्लीट किया, आपकी क्लास है, मम्मी से कहेंगे पेट दर्द हो रहा है। तो जो सिचुएशन होती है वो झूठ बोलना सिखा देती है एक्चुअली में।
ऑनलाइन कर लो।
Okay so human development report थी 2020 की, जो बताती है कि 10 percent of the richest population in India के पास देश का 32 प्रतिशत रिसोर्स है। और कुछ गरीब 10 प्रतिशत ऐसे हैं, उनके पास सिर्फ़ 3.7 समझ में आ गया? क्योंकि इनके पास सरकार का पैसा दाएँ बाएँ ठिकाने लगाने के काफ़ी ऑप्शंस होते हैं। समझे बात को कि नहीं समझे? Confirm Oxfam Forbes ten percent richest Indians so called की जो इनकम थी वो पंद्रह प्रतिशत बढ़ी और जो दस प्रतिशत गरीब थे देश में उनकी इनकम पंद्रह परसेंट गिर गई। तो टॉप टेन परसेंट की इनकम पंद्रह परसेंट बढ़ी और बॉटम टेन परसेंट की इनकम पंद्रह परसेंट गिर गई। इसीलिए इनइक्वालिटीज ज़्यादा है। अब जिस पर्सन ने टैक्स नहीं दिया, वो यही सोचता है, चलो टैक्स के पैसे को स्टॉक मार्केट में म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दो, वो भी बढ़ जाएगा। जिसके पास पैसे ऐसे करके बहुत सालों में ज़्यादा आ जाते हैं, वो फिर ब्लैक मनी से रियल एस्टेट वगैरह में इन्वेस्टमेंट करता है। तो टैक्स की चोरी भी लोग कितनी करते हैं हमारे देश में, और गवर्नमेंट के पास इसको पकड़ने का कोई तरीका है ही नहीं। What it अब ये सब बातें किताब में नहीं लिखी हुई हैं। अमेरिकन बिज़नेस मैगजीन फोर्ब्स क्या बोल रही है? 101 रिचेस्ट पर्सन की टोटल इनकम कंट्री की तेरह प्रतिशत इनकम के बराबर है। सौ लोग, अब मैं परसेंटेज की बात नहीं कर रहा हूँ, टॉप टेन परसेंट की जब बात करी तो हमने चौदह करोड़ लोग बोले। मैं चौदह करोड़ की बात नहीं कर रहा, मैं एक सौ एक, इंडिया के टॉप हंड्रेड एंड वन लोग ऐसे हैं जो देश की तेरह परसेंट इनकम जनरेट करते हैं। सोचिए इनके पास कितना पैसा होगा। अडानी अंबानी तो आपको नाम नज़र आते हैं, ऐसे इंडिया में ढेर सारे हैं, ढेर सारे हैं। मर्सिडीज बेंज गाड़ी खरीद ली, अस्सी लाख रुपए की, ठीक? आठ लाख रुपए अपने प्रॉफिट में से डेप्रिसिएशन के नाम पे गिरा लिया। बच गया पैसा कि नहीं आपको? ये पैसा बच गया। बट अगर यही कोई बिजनेसमैन ना हो, कोई सैलरीड पर्सन हो, पहले सरकार कहेगी जितना कमा रहे हो बेटा, एक करोड़ कमाए ना, पहले तुम इस पे तीस प्रतिशत टैक्स दे दो हमको जरा। बेचारे का तीस लाख तो टैक्सी में चला गया। बिजनेसमैन के पास जुगाड़ पानी क्या है? उसके घर में चार लोग हैं, चारों को अपने बिज़नेस में नौकर बना दे, सबकी सैलरी दे दे, तो कितना पैसा तो वहाँ से दाएँ बाएँ कर लिया जाता है। गॉट it? तो ये सारा कॉम्पोजिशन आपको रटना पड़ेगा बेसिकली। रीजनल इनइक्वालिटीज क्यों एग्जिस्ट करती हैं? भाई गुजरात वाले लोग थोड़े इंडस्ट्रियलिस्ट माइंडेड होते हैं, थोड़े बिजनेस माइंडेड होते हैं, यूपी वाले भंडारे में बिजी रहते हैं बेचारे। ओके, सो इनइक्वालिटी इसी वजह से है। इनएफिशिएंट रिसोर्स यूज, रिसोर्सेज तो बहुत है हमारे पास, बट उनका यूज टोटली इनएफिशिएंट है। मैं आपको एक प्रयागराज सिटी का एग्जांपल देता हूँ बच्चों। प्रयागराज सिटी में किसी जमाने में देयर वाज एन एरिया, अभी भी है मतलब, कॉल्ड एज नैनी।
नहीं
इसको नैनी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एरिया या नैनी इंडस्ट्रियल एरिया बोलते थे, और यहाँ पे ढेर सारी फैक्ट्रीज हुआ करती थी। आज टेन परसेंट भी नहीं बची हैं। बीपीसीएल करके एक फैक्ट्री होती थी, Bharat pumps and compressors limited, fridge के अंदर जो कंप्रेसर लगता है ना, फैक्ट्री है बट डेड हो चुकी है। कोरोना पीरियड में इन्होंने सिलेंडर्स की मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट की और उसके बाद कोरोना खत्म हो गया, इनकी सिलेंडर की मैन्युफैक्चरिंग भी खत्म हो गई। लैंड एरिया बहुत है। रिसेंटली हिंदुजा ग्रुप का आपने नाम सुना होगा, जो अशोक लेलैंड नाम की ट्रैक्टर बनाते हैं इंडिया में, उन्होंने ये लैंड फाइनल किया है।
यस सर तो बाहर है।
600 एकड़ शायद जमीन है या ऐसे ही कुछ है, और इन्होंने हजार दो हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट अब यहाँ पे करना है। Got it clear? Cotton mill हुआ करती थी, नैनी कॉटन मिल, पूरी कंट्री में कॉटन सप्लाई होता था। रिलायंस वालों ने भी यहाँ पे रेक्रॉन के नाम से कंपनी खोली थी, अब वो भी लगभग बंद हो चुकी है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट का कोई सपोर्ट है ही नहीं। हाँ, एक चीज यहाँ पे अच्छी भी है, आपने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का नाम सुना होगा, जो अपना ये वो हेलीकॉप्टर होता है जो उसमें आगे एकदम ग्लास लगा होता है, मोटा सा आगे ग्लास लगा होता है, सर्कुलर शेप होता है, उस हेलीकॉप्टर की जो बॉडी होती है वो इलाहाबाद में ही बनाई जाती है। तो धीरे धीरे अब प्रमोट किया जा रहा है।
Sir steel authority of India का भी प्लांट है मतलब यार
स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का गोडाउन है बेसिकली, यहाँ नैनी एरिया में है।
सही सब कहाँ है?
पार्ले जी की फैक्ट्री भी है, आपके स्कूल वाले ले जाते होंगे इंडस्ट्री विजिट में, गरम बिस्किट खाया होगा।
यस जिसमें गए हम लोग सब पिकनिक में हम लोग गए हैं।
भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड भी है, बट अगेन ये डेड मोड में चल रहे हैं। अब बीपीसीएल को even Maruti is also planning to come. अब जब ये बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज आएँगी, हजारों लोगों को एम्प्लॉय करेंगी, तो उनके बच्चों को पढ़ने के लिए वहाँ स्कूल्स खोले जाएँगे। तो हमारे इलाहाबाद में सेंट जोसेफ स्कूल एक बड़ा फेमस है, उन्होंने पहले ही नैनी में चार साल दस साल पहले एक ब्रांच सेटअप कर दी। Got it clear? तरक्की हो रही है, धीरे धीरे हो रही है, क्योंकि उस जमाने की जो गवर्नमेंट थी वो क्या करती थी, बिजनेसमैन से खूब घूस लेने में विश्वास रखती थी।
सर सिटी को भी इसका प्रॉफिट मिलेगा।
सिटी को प्रॉफिट मिलेगा। भाई जब लोग फैक्ट्री में काम करेंगे तो टेंट लगा के तो रहेंगे नहीं, उनको फ्लैट चाहिए होगा रहने के लिए। अब कोई चार साल के जॉब के लिए आया, फिर ट्रांसफ़र हो जाएगा, कोई पाँच साल के लिए आया, कोई परमानेंट आया। जिनको पता है कि भाई मैं परमानेंट एम्प्लॉय हो गया इस नई फैक्ट्री में, वो घर खरीद लेगा। जिसको लगा कि मैं पाँच साल, दस साल रहूँगा, फिर चला जाऊँगा, वो रेंट पे लेगा तो रियल एस्टेट बढ़ेगा। स्कूल का बिज़नेस, स्टेशनरी का बिज़नेस बढ़ेगा। तनख्वाह कमाएँगे तो होटल में, रेस्टोरेंट में जाके स्टे करेंगे, खाना खाएँगे तो हमारा रेस्टोरेंट का बिज़नेस बढ़ेगा। नए मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारे, पार्क्स वगैरह स्टैब्लिश किए जाएँगे, जिससे टूरिज़्म भी बढ़े। समझ में आया?
सर वहाँ पे सरस्वती हाईटेक सिटी भी बन रही है
प्रयागराज इकोनॉमी बढ़ेगी।
क्या हुआ?
सरस्वती हाईटेक
हाँ सरस्वती हाईटेक सिटी। तो तो पुरानी गवर्नमेंट्स क्या करती थी ना, वो लोगों से एक तो घूस बहुत मांगती थी। बिजनेसमैन कहता था, मैंने घूस ही इतनी दी, मैं बिज़नेस में पैसा कहाँ से लाऊं? प्लस फॉरेन कंपनीज़ को ज़्यादा India में इंपॉर्टेंस दी जाती थी, क्योंकि वो लोग बढ़िया दाम देके जाते थे, कमीशन देके जाते थे, इसलिए अपने लोगों को कभी प्रमोट किया ही नहीं गया। So in case many industries were producing durable goods such as automobile, refrigerator, and the production capacity is not fully utilized. बच्चों, एक अभिषेक बच्चन की मूवी है गुरु, वो ज़रूर देखिएगा। धीरूभाई अंबानी के ऊपर बनी है। इतना रेस्ट्रिक्शन था कि आप इतनी ही मशीन लगा के गुड्स को प्रोड्यूस कर सकते हैं, ज़्यादा प्रोडक्शन आप नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो हमें that is government को डर लग रहा है कहीं आप इकोनॉमी को फिर से कंट्रोल ना करें, जैसे ईस्ट India कंपनी ने किया था। तो अभिषेक बच्चन का डायलॉग था इस मूवी में कि हमेशा भिखारी की तरह हाथ फैला के दूसरे देशों से लोन ही मांगते रहना, बस कभी सेल्फ सफिशिएंट मत बनना।
सर ईस्ट India कंपनी बाहर की थी ये तो India के लोग
sir वो स्पेयर स्पेयर पार्ट्स के नाम
India की थी, बट डर लगता है, डर लगता है। अगर आपका किराएदार आपको एक बार धोखा देके गया, वो घर खाली नहीं कर रहा था, बड़ी मुश्किल से आपने घर खाली करवाया, आप अपने रिश्तेदार को भी ज़्यादा टाइम के लिए अपने घर में टिकने नहीं देंगे, कहीं वो घर ना हथिया ले हमारा। Got it clear? तो उस समय की गवर्नमेंट के हालात यही थे कि गवर्नमेंट सोचती थी एक बार बड़ी मुश्किल से हमने ईस्ट India कंपनी से छुटकारा पाया है, ऐसा तो नहीं है कि India में धीरूभाई अंबानी की आड़ में पैसा कहीं और से आ रहा हो और डोमिनेट हो रहा हो। लॉजिक अंडरस्टूड वेल? तो इसीलिए गवर्नमेंट ज़्यादा परमिशन नहीं देती थी। और अभिषेक बच्चन का डायलॉग था इस मूवी में, डायलॉग था कि हम इसीलिए थर्ड वर्ल्ड और पिछड़े देश के लोग रह गए हैं क्योंकि हम कभी भी एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह में ध्यान देते ही नहीं। Got it? Slow growth of infrastructure. ये मूवी ज़रूर देखिएगा, ये फुलर यूटिलाइजेशन ऑफ़ रिसोर्सेज आपको उसमें नज़र आएगा। मारुति कार मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी एग्जांपल दिया था, तीन से चार प्रतिशत पार्ट्स India में मैन्युफैक्चर होते थे, 96 परसेंट इंपोर्ट किए जाते थे। आज 100 परसेंट काफ़ी गाड़ियों के पार्ट्स India में ही बनते हैं।
India
और शायद जर्मनी को छोड़ दीजिए या यूरोपियन कंट्रीज़ को छोड़ दीजिए, हमारे से ज़्यादा ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन कहीं नहीं है। India वर्ल्ड का सबसे बड़ा गोल्ड कंज्यूमर है, पता है आपको? वो कहावत है ना, Indian lady can sacrifice her husband but not gold.
तो फोर्टीन परसेंट
सर फिर सोने भी जीत गया
90 percent diamond trade passes through India. 90 percent diamond trade passes through India.
India.
अभी कल करवा चौथ था। कितनी वाइफ ने व्रती सी लिखा जब हस्बैंड ने बोला हाँ मैं डायमंड का सेट दिलवा दूँगा। समझ में आ गया?
जान का सौदा हो रहा है।
Slow growth of infrastructure transport communication अब बढ़िया हो गया, गडकरी जी वगैरह। पार तीन घंटे का इलेक्ट्रिक कट हुआ करता था, अब इलेक्ट्रिक कट कंपेरेटिवली नहीं होता। हेल्थ केयर सिस्टम आयुष्मान योजना आपने सुनी होगी, जो बिलो पॉवर्टी लाइन के लोग हैं बच्चों, पाँच लाख रुपए तक का इलाज एम्पैनल्ड हॉस्पिटल में एकदम फ्री है। तो आयुष्मान कार्ड बनवा ले गरीब आदमी, प्रूव करना पड़ेगा कि आप गरीब हैं, तो पाँच लाख तक का इलाज एनुअली आप फ्री में करा सकते हैं, चाहे उसमें आपको पेसमेकर लगवाना हो, कैटरैक्ट का ऑपरेशन हो, कुछ भी। लोग इतने चतुर हैं, डॉक्टर साहब से सेटिंग कर लेते हैं, पचास हजार का फर्जी बिल बना के दे दो डॉक्टर, पच्चीस तुम रखना, पच्चीस हम रखेंगे, पैसा सरकार से आएगा। लोग बड़े कलाकार हैं यहाँ पे। हाँ ऐसा होता है। Okay, so distressing to note that growth in infrastructure was not adequate to meet the growth requirements. But अब ऐसा नहीं है, अभी मैंने आपको बताया था ना, फ्लाईओवर एक बन रहा है, सॉरी अंडरपास बना है पानीपत से टर्मिनल थ्री के लिए। पहले कहाँ दो से ढाई घंटा लगता था, अब अट्ठाईस मिनट लगेगा मुश्किल से। पावर शॉर्टेज, आपने घर में कभी वो देखा है बच्चों, आ, वो चार्ट वाले पुराने जमाने में रखते थे, सिलेंडर होता था, ऊपर मैंटल होता था, जलता था, पेट्रोमैक्स बोलते थे उसको, पेट्रोमैक्स। हमारे घरों में पहले हुआ करता था, छह छह आठ आठ घंटा लाइट कट होती थी। आज छह आठ घंटा लाइट कट हो जाए तो लोग इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फूक देंगे जाके। अब तो दिन भर में हार्डली पंद्रह बीस मिनट लाइट जाए तो जाए, जनरली नहीं जाती। क्यों? क्योंकि के टेक्नोलॉजी पे कंट्रोल लग गया। No what is K technology? हाँ, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को लोग परेशान नहीं करते थे, सीधे ही तार जा रहा उसी में कटिया लगा ली। Inflationary pressure, days were there children जब डिमांड बहुत ज्यादा थी कंट्री में, बट सप्लाई उतनी थी नहीं, तो चीजों के प्राइसेस बहुत ज्यादा थे। Agriculture production was very less, food grain production था ही नहीं हमारे केस कंट्री में, हमें इंपोर्ट करना पड़ता था खाने पीने का सामान। और आज हम कुछ चीजों में वर्ल्ड के टॉप मोस्ट एक्सपोर्टर्स हैं, इधर it be sugar और cotton, wheat you can say.
sir wheat
आप Australia और चले जाइए यूएस, आपको हर जगह served from India, made in India, यही आटा दाल चावल यहीं का मिलेगा।
sir pulses
तो यहाँ के लोग मोमोज खाने लग गए तो इसलिए भी बच गया है सामान।
सर मैदा का ग्रोथ बढ़
डेफिसिट फाइनेंसिंग मैंने आपको बताया, जब भी गवर्नमेंट की कमाई कम होती है सरकार के खर्चे से, गवर्नमेंट प्लान करती है बजट में, बजट जानते होंगे आप, निर्मला सीतारमन जी फरवरी में आती है ना पटर पटर करने, तो अगले साल कितना हमारा एक्सपेक्टेड इनकम होगा, कितना हमारा एक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर होगा बच्चों, इस चीज की पूरी रिपोर्टिंग जिस डॉक्यूमेंट में होती है उसको क्या बोलते हैं, बजट।
यस सर यस
तो बजट में जब नजर आ रहा है कि भाई खर्चा ज्यादा है, भाई डेवलपिंग इकोनॉमी है तो खर्चा तो ज्यादा होगा ही होगा, बट कमाई उतनी ज्यादा नहीं है, that difference is known as what, deficit budget. क्या बोलते हैं?
बजट। इसको कवर अप करने के लिए we need to arrange money and that arrangement is called as what children? Deficit Financing.
financing.
Western countries में करेंसी की प्रिंटिंग बढ़ाई जाती है, बट India ऐसा नहीं फॉलो करता। क्यों? Because हम ये मानते हैं कि अगर करेंसी की प्रिंटिंग बढ़ाई गई तो देश में पैसे की अवेलेबिलिटी ज्यादा होगी, जिससे जरूरत नहीं भी है उस मनुष्य को भी पैसे मिल जाएँगे। अनाप शनाप खर्च करेगा, सस्ती चीजें जो नेगोशिएट करके खरीद सकते थे because of less availability of money, क्योंकि पैसा ढेर सारा आ गया तो हमने नेगोशिएशंस करने बंद कर दिए और शॉपकीपर्स हमें सामान महँगी प्राइस पे बेच रहे हैं। तो as a result what will happen, country में इन्फ्लेशन और आ जाएगा। तो हमारी कंट्री इंडियन कॉन्टेक्स्ट में डेफिसिट फाइनेंसिंग का मतलब प्रिंटिंग ऑफ न्यू करेंसी नहीं होता, क्या होता है? बोरोइंग होता है। समझ गए बात को पक्का? दीपिका जी, पावकी जी, कोई query? People on the hot seat, any query?
की
Failure सबको समझ में आ गए बच्चों?
यस।
चलो put the next heading. Reasons क्या थे सक्सेसफुल इंप्लीमेंटेशन प्लान्स के ना हो पाने के? इन रीजंस को हम अगले लेक्चर में टेकअप करेंगे चिल्ड्रन।